हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Dr.k.s.chougule और हमारे चैनल Doctor Consult में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं diphtheria के बारे में। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि diphtheria क्या होता है, किस वजह से होता है, इसके कारण और लक्षण क्या होते हैं और किस तरह से इसको ट्रीट करते हैं, इसके बारे में। सबसे पहली बात कि diphtheria एक सीरियस बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है जो कि हमारे नाक और गले के अंदर जो म्यूकस मेम्ब्रेन होता है उसको अफेक्ट करता है, उसके अंदर ग्रो करता है। उसके वजह से उस पेशेंट में काफ़ी ज़्यादा सिम्टम्स आने लगते हैं, जो कि सिम्टम्स माइल्ड भी हो सकते हैं, कुछ केसेस में सीवियर भी हो सकते हैं। आज के ज़माने में जो diphtheria की वैक्सीन दी जाती है, उस वैक्सीन की वजह से diphtheria के केसेस काफ़ी ज़्यादा कम हो कम कम हो गए हैं। Diphtheria अगर किसी पेशेंट में हो भी जाता है तो फिर उस पेशेंट को मेडिसिन दे करके diphtheria को कंट्रोल किया जा सकता है। लेकिन अगर diphtheria एडवांस स्टेज में चला जाता है तो एक जानलेवा भी हो सकता है, क्योंकि एडवांस स्टेज में diphtheria उस पेशेंट के किडनी, लंग्स और हार्ट तक को भी डैमेज कर जाता है, तो उस कंडीशन में ये जानलेवा भी हो सकता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे diphtheria के पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म के बारे में, मतलब कौन से बैक्टीरिया की वजह से ये बीमारी होती है इसके बारे में। तो कॉर्नीबैक्टीरियम डिप्थेरी नाम के एक बैक्टीरिया की वजह से ये diphtheria नाम की बीमारी होती है, जो कि हमारे गले और नाक के अंदर जो म्यूकस मेम्ब्रेन होता है उसको अफेक्ट करती है, जिसकी वजह से उस पेशेंट में कुछ लक्षण आने लगते हैं। अगर हम लक्षणों की बात करें तो फिर उस पेशेंट में रनी नोज होता है, इसके साथ साथ उस पेशेंट के गले में खराश होना, उस पेशेंट का आवाज़ बदल जाना, इसके साथ साथ उस पेशेंट को खाना निगलते वक्त तकलीफ होना, साथ साथ उस पेशेंट के टॉन्सिल्स और गले को अगर हम टॉर्च को इस्तेमाल करके एग्जामिन करते हैं तो वहाँ पे हम उसके पेशेंट के गले में और टॉन्सिल्स के ऊपर थिक और ग्रे कलर का एक कवरिंग भी देख सकते हैं। एक स्पेसिफिक ये लक्षण है जो कि खास करके diphtheria के पेशेंट में ही देखा जाता है। गले के अंदर जो लिम्फ नोड्स होते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा सूजन आ जाती है, पेशेंट की सांस फूलने लगती है, मतलब कि पेशेंट का रेस्पिरेशन रेट जो है वो काफ़ी बढ़ जाता है। इसके साथ साथ पेशेंट में रनी नोज होता है, पेशेंट का नाक बह पेशेंट के नाक बहती रहती है, पेशेंट को काफ़ी ज़्यादा थकावट महसूस होने लगती है और उस पेशेंट में ठंड लग के बुखार भी आता है, मतलब कि फीवर भी होता है। तो ये कुछ मेन सिम्टम्स और साइंस होते हैं जो कि diphtheria के पेशेंट में देखे जाते हैं। Diphtheria की बीमारी एक पेशेंट से दूसरे पेशेंट को ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के थ्रू फैलती है, मतलब कि जैसे कि हम सभी को पता है जिस तरह से कोरोना वायरस फैलता था ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के थ्रू, उसी तरह से ये diphtheria की बीमारी भी ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के थ्रू फैलती है एक पेशेंट से दूसरे पेशेंट को। जो अफेक्टेड पर्सन है, जिस पेशेंट को पहले से diphtheria है, उस पेशेंट ने इस्तेमाल की हुई चीज़ों के कांटेक्ट में आने की वजह से भी किसी भी हेल्दी इंसान में diphtheria के संक्रमण के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अगर हम रिस्क की बात करें तो जिन पेशेंट ने वैक्सीन नहीं ली हुई है, मतलब diphtheria की वैक्सीन नहीं ली हुई है, इसके साथ साथ जो जो लोग ज़्यादा गंदगी भरे माहौल में या फिर ज़्यादा भीड़ वाले इलाके में रहते हैं, खास करके जो झुग्गी में रहने वाले लोग होते हैं वो लोग जहाँ पे सैनिटरी कंडीशंस नहीं होती है, वो लोग उस तरह के कंडीशन में, उस तरह के पेशेंट्स में diphtheria होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसी के साथ साथ जो diphtheria प्रिवेलेंट एरिया है, मतलब कि जहाँ पर कि diphtheria के पहले से पेशेंट देखे जाते हैं, उस एरिया में रहने वाले लोगों में भी diphtheria होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बने रहते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे diphtheria के डायग्नोसिस के बारे में। तो diphtheria को डायग्नोस करने के लिए टिश्यू सैंपल ले करके उसको लैब में टेस्टिंग के लिए भेजा जाता है, जहां पर कि उस टिश्यू सैंपल की कल्चर स्टडी की जाती है। उस कल्चर स्टडी को देख करके हम डायग्नोस कर सकते हैं कि उस पेशेंट में diphtheria की बीमारी है या फिर नहीं है। तो फाइनली हम अब बात करेंगे diphtheria के ट्रीटमेंट के बारे में या फिर उसके इलाज के बारे में। सबसे पहली बात तो diphtheria को डायग्नोस करने के लिए हम उस पेशेंट में एंटीबायोटिक्स दे सकते हैं। एंटीबायोटिक्स के साथ साथ उस पेशेंट में हम एंटीटॉक्सिन्स भी दे सकते हैं। इसी के साथ साथ सिम्टोमेटिक थेरेपी और सपोर्टिव थेरेपी भी दे सकते हैं। एंटीबायोटिक्स के अंदर इस पेशेंट में, इस तरह के कंडीशन में हम उस पेशेंट में अमोक्सिक्लेव दे सकते हैं या फिर प्लेन सेफेरोक्सिम दे सकते हैं या फिर सेफेरोक्सिम विथ क्लैवुलैनिक एसिड भी दे सकते हैं। इसके बाद कुछ केसेस में अगर माइल्ड सिम्टम्स है तो एजिथ्रोमाइसिन भी दिया जा सकता है। अगर हम सिम्टम्स की बात करें तो फिर उस पेशेंट में सिट्रेजिन या फिर पैरासीटामॉल इस तरह के मेडिकेशन भी दिए जा सकते हैं। उस पेशेंट को फ्लूइड इंटेक लेने के लिए इनकरेज किया जाता है। इसके साथ साथ आईवी फ्लूइड्स अगर ज़रूरत पड़े तो उस पेशेंट में दिए जा सकते हैं। मल्टीविटामिन्स भी मल्टीविटामिन्स भी दिए जाते हैं। तो ये कुछ लाइन ऑफ ट्रीटमेंट है जो कि इस तरह के diphtheria के पेशेंट में दी जाती है। तो आज हमने इस वीडियो में शॉर्ट में बात की diphtheria के बारे में। अगर आपके इसके विषय में कुछ डाउट्स है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हो। Thanks for watching this video till then. Thank you very much.